नमस्कार, Dwivedi Ji Ka kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे चटपटा पकौड़ी चाट। तो यहाँ पे हमने लिया है पकौड़ी, जो कि पकौड़ी घर पे नॉर्मल आप बनाते हैं ना, जैसे कि हमारे चैनल पे पड़ा हुआ है पकौड़ियाँ, आप देख सकते हैं। तो कोई भी पकौड़ियाँ बना सकते हैं, जैसे केले का या आलू का। तो यहाँ पे हमने केला या आलू मिक्स पकौड़ी बनाया है, तो इसलिए इसको हम कट कर ले रहे हैं। थोड़ी बड़ी बड़ी पीसेज है, तो इसे हम चार भाग में कट कर लिए। आप चाहें तो खड़ा का भी बना सकते हैं। तो इस तरह से हमने चार भाग में कट कर लिया है। प्याज का भी पकौड़ी आप बना सकते हैं। चाट किसी भी तरह की पकौड़ियाँ आप घर पे बनाएं और उसका चाट बना लें, बहुत लजीज होता है। जब भी आपको चटपटा खाने का मन करे तो चाट आप इसी तरह से तैयार करें। इससे पहले कि आप मेरे चैनल पर पहले बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और हाँ, अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो यहाँ पे हमने सारा पकौड़ी काट कर रख लिया है, आप देख सकते हैं। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे मीठी चटनी। तो यहाँ पे हम इमली की मीठी चटनी डाल रहे हैं। अगर आपके घर में इमली की मीठी चटनी ना हो तो आप थोड़ा सा गुड़ और भरा हुआ मिर्चा एक में थोड़ी सी पानी डाल के मिक्स कर लें, आपको मीठी चटनी तुरंत तैयार घर पे हो जाएगी। अब यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीन चटनी हमने डाला है। ग्रीन चटनी में पुदीना है, हरा धनिया है और मिर्चा, नमक। उसके बाद इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा कटा हुआ बारीक प्याज। अगर प्याज आप खाते हो तो डालें, वरना स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा नमकीन है, सेवड़ा नमकीन, कोई भी नमकीन हो आप डाल सकते हैं, घर पे पड़ा हुआ रहता है। थोड़ी सा हरा मिर्चा है, बच्चे हैं तो स्किप कर दीजिए, ना डालिए। और यहाँ पे चाट मसाला थोड़ा सा छिड़क दीजिए। चाट में हमने काला नमक, लाल मिर्चा और चाट मसाला मिक्स करके डाला हुआ है। थोड़ा सा ऊपर से मीठी चटनी और डाल देते हैं। तो बस हमारा जो है चाट बन के तैयार हो गया है। अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।